राम राम सारे भाइयों ने। दोस्तों, आज संडे है और संडे के दिन आपके लिए मैं बढ़ाता हूँ Sunday Comment Box वीडियो। इस वीडियो में आपके comment होते हैं जिनका मैं रिप्लाई करता हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे पास सुरेश भाई का comment आया है, आप इनका comment पढ़ सकते हो। इनका नाम है सुरेश कुडेम 1045। Duhan भैया मेरा लक साथ नहीं दे रहा है, यही लक आपको एक दिन करोड़ों की जीएल जिताएगा। मैं Fantasy छोड़ दूंगा, लिख के दे सकता हूं। मेरे को आप कोई ऐसा Fantasy एक्सपर्ट, Fantasy प्लेयर दिखा दो जो कभी हारा ना हो। सब हारते भाई, सब जीत रहे हैं, सब हारते हैं। देखो सुरेश भाई, हमारा लक ऐसा है, आपने नहीं सुना कई भाइयों से, मेरा लक तो ख़राब है, मैं एक पॉइंट से हार गया। मेरा लक बहुत बढ़िया, मैं करोड़ों की जीएल जीत गया। सुरेश भाई, आप Fantasy खेलते रहो, लक है, कभी हारेंगे कभी जीतेंगे। देखो, हमें निराशा बहुत होती है, दुख बहुत होता है जब हम हार जाते हैं। हम बहुत अच्छी तरीके से पिच रिपोर्ट, प्लेइंग इलेवन ये देखकर टीम बनाते हैं, बहुत गजब की टीम बनाते हैं। लेकिन भाई लक की बात है, प्लेयर चल गए तो हम जीत गए, प्लेयर नहीं चले तो हम हार गए। दो तीन चार मेंबर की लीग में हमको वो प्लेयर लेने हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं लगातार मैचों में। कुछ ऐसे प्लेयर हैं जो खेल रहे हैं लेकिन परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, जनता उन्हें भूल जाती है, लेकिन आप उनको अपनी टीम में लो। मान लो भाई कोई ऐसा प्लेयर है जो आपकी टीम में है, उसका सिलेक्शन 20 और 25% है और आपकी रैंक लाखों में है, वो चल गया तो मैं कहता हूँ भाई आपकी रैंक 500 आएगी, क्योंकि वो बहुत कम लोगों के पास है। तो ऐसे प्लेयर अपनी टीम में रखा करो और हो सके तो कैप्टन भी बनाया करो। अगर आप किसी रिस्की प्लेयर को अपनी टीम में रख रहे हो ना, तो उसको कैप्टन ठोक दो, कैप्टन, क्योंकि जो बड़े बड़े प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन 90 है, 80 है, 75 है, 65 है, दुनिया रखेगी, कैप्टन भी करेगी, वाइस कैप्टन भी करेगी। लेकिन आपको कुछ ऐसे प्लेयर ढूंढने हैं जो आपकी किस्मत को बदल देंगे, जो कम सिलेक्शन के हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन कर दो। एक करोड़ से ज़्यादा टीम में तो भाई ऐसे प्लेयर काम आएंगे जिनका सिलेक्शन 9% है, जो कुछ मैचों से चले नहीं है, चार पांच मैच से, दो तीन मैच से चले नहीं है, कैप्टन ठोक दो। उसके साथ आप किसी ऑलराउंडर को कैप्टन बना दो। मैं कहता हूँ आपकी रैंक 50, 20, 25 इतनी आ जाएगी। और भाई ये रैंक बहुत मायने रखता है आपकी Fantasy करियर में। देखो भाई, हम अपनी टीम को अच्छी तरीके से बनाते हैं, सोच समझ कर बनाते हैं कि भाई आज तो हम जीएल जीत जाएंगे। लेकिन भाई क्या होता है, कुछ भाइयों की किस्मत ख़राब होती है, लक ख़राब होता है, उनके प्लेयर नहीं चलते। भाई आपके प्लेयर भी कभी न कभी चलेंगे, आप आराम से खेला करो, हड़बड़ी मत किया करो, और वो ऐसा मैच मत खेलो आपको जिसकी नॉलेज ना हो। और आपको तगड़ी ट्रिक बताता हूँ मैं जीएल जीतने की। कोई प्लेयर है वो जीरो पे आउट हुआ है तो उसको अगले मैच में कैप्टन कर दो भाई। याद आपको याद है अभिषेक शर्मा, जिनका डेब्यू था जिम्बाब्वे के खिलाफ T20 मैच में, पहले मैच में जीरो पे आउट हुआ, जीरो पे, लेकिन अगले मैच में शतक ठोक दिया भाई ने। तो ये ऐसी ट्रिक है आपके काम आ सकती है। जो प्लेयर जीरो पे जा रहा ना, आप उसको कैप्टन कर दो भाई, किस्मत की बात है, लक की बात है, चल गया तो आपके मज़े हैं। क्योंकि भाई जो प्लेयर फ्लॉप होता ना, मान लो दो रन बनाए, तीन बनाए, जीरो बनाए, बल्लेबाज है, पब्लिक क्या करेगी, Fantasy की पब्लिक उसको इग्नोर कर देगी। ऑलराउंडर है तो उसको तो रख लेगी भाई, बैटिंग नहीं तो बॉलिंग से पॉइंट देगा। लेकिन जो बल्लेबाज जो जीरो पे आउट हुआ है ना, उसको पक्का अपनी टीम में रखना। जो बॉलर है डेथ में बॉल डालता है उसको पक्का लिया करो। जो फिनिशर है छः नंबर पाँच नंबर पे आ रहा है और पहले बैटिंग है, कैप्टन कर दो जीएल में, आपकी मिनी जीएल जीएल आ जाएगी। तो सुरेश भाई, लक की ऐसी बात है, हमारे साथ है, हमारे साथ रहेगा जब तक Fantasy है, चलेगा भी नहीं चलेगा। सब हारते हैं भाई, बात ऐसी कोई बताता नहीं है और आपने बता दिया, अच्छी बात है। आपका comment मुझे बहुत अच्छा लगा। Fantasy में बहुत कम ऐसे भाई हैं जो नहीं बताते कि मैं हार गया। अगर बता देंगे तो लोग उसका मजाक उड़ाएंगे, अरे तू तो बन लिया Fantasy एक्सपर्ट, तू तो हार गया, तेरी टीम दिखा, तो नहीं दिखाते। कोई बात नहीं, लक आपका अगले मैच में चल जाएगा भाई। ऐसा नहीं है कि आप हार गए तो अगले मैच में मत खेलो, खेलो भाई खेलो, क्योंकि अलग मैच है, अलग प्लेयर हैं, अलग पिच रिपोर्ट है, अलग कैप्टन वाइस कैप्टन है। फिर मिलेंगे एक और ऐसी Sunday Comment Box वीडियो में। धन्यवाद। और अपना चैनल है टेक्निकल Duhan, इसको कर लेना सब्सक्राइब।